नमस्कार दोस्तों, Health Tips In Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, मच्छरों से छुटकारा दिलाएंगे ये नेचुरल तरीके, मलेरिया से मिलेगा राहत। जी हाँ दोस्तों, गर्मियों में घर पर मच्छर आने की समस्या आम बात है, मगर इसके काटने से मलेरिया समेत डेंगू और चिकनगुनिया जैसी बीमारियां होने का ज़्यादा खतरा रहता है। घर में मच्छरों के आने का मुख्य कारण गंदगी व पानी का इकट्ठा होना होता है। ऐसे में हर साल लोगों को मलेरिया के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। वैसे तो मच्छरों को भगाने के लिए बाजार से अलग-अलग दवाइयाँ व स्प्रे आदि मिलते हैं, मगर हम आपको इससे छुटकारा पाने के लिए कुछ नेचुरल उपाय बताते हैं। आइए जानते हैं ये उपाय। नंबर एक है नीम व नारियल तेल। दोस्तों, मच्छर भगाने के लिए आप नीम व नारियल तेल को भी यूज कर सकते हैं। अमेरिका की एक रिसर्च के अनुसार इससे मच्छर भगाने में मदद मिलती है। इसके लिए दोनों तेलों को बराबर मात्रा में मिलाकर शरीर पर मसाज करें। इनमें मौजूद antibacteria, anti inflammatory, antivirus गुण व नीम की तेज गंध से मच्छर भाग जाते हैं। नंबर दो है कपूर। कपूर की तेज गंध मच्छर भगाने में बेहद कारगर है। इसके लिए घर के सभी दरवाजे व खिड़कियां बंद करके एक से दो कपूर जला दें। करीब 15 से 20 मिनट तक कमरे खोल लेना, इससे घर में मौजूद सभी मच्छर दूर हो जाएंगे। नंबर तीन है पुदीना। आप घर से मच्छर भगाने के लिए पुदीना ऑयल भी यूज कर सकते हैं। इससे घर के कोने व पौधों पर स्प्रे करें। आप चाहे तो इसे अपने कपड़ों पर भी लगा सकते हैं। आप पुदीने का पानी भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके लिए पानी में पुदीने की कुछ पत्तियां उबालें। तैयार मिश्रण को स्प्रे बोतल में भरकर पूरे घर पर छिड़काव करें। नंबर चार है तुलसी। कई अध्ययनों में पता लगा है कि तुलसी मच्छरों का लार्वा दूर करने में मदद करती है। घर पर तुलसी का पौधा होने से मच्छर तेजी से भागते हैं। ऐसे में आप मच्छरों से परेशान हैं तो घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाएं। नंबर पाँच है लहसुन। दोस्तों, औषधीय गुणों से भरपूर लहसुन की तेज गंध मच्छर दूर भगाने में काम करती है। इसके लिए पानी में लहसुन की कुछ कलियां क्रश करके उबालें। तैयार मिश्रण को स्प्रे बोतल में भरें, फिर इससे पूरे घर के कोने पर छिड़कें। इससे मच्छर भी भाग जाएंगे और घर में जो कीटाणु है वो भी दूर हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी घर में मच्छरों की शिकायत है तो आप इन तरीकों से दूर कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।